हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो आर चनल नेक्स्ट नाइन न्यूस एम येर होस्ट एन दोस्त प्रांश शिराठर इन दिनों काफे जादा सुर्ख्यों में बनी है लाफ्टर कुईन भारती सिंग भारती सिंग इस वर्थ अपनी प्रेगनेंसी पिरेट को जम कर इंजॉई कर रही है तक्रीबन पांच महीने की प्रेगनेंट है भारती सिंग प्रेगनेंसी के दोरान भी भारती अपने काम पर ध्यान देती हुई नसर आ रही है दरसल भारती सिंग ने अपने इंटरव्यू में खुलासा किया कि वहें प्रेगनेंसी के दोरान भी काम करना चाहती है व किते कुछ समय पहले ही भारती सिंग और हर्ष लिंबाचिया ने सोशल मेडिया के जरिए अपने फैंस के बीच गुड़ न्यूज शेयर की थी कि जल्द ही उनके घर किलकारियां कुझने वाली हैं बता दियां को 3 दिसंबर साल 2017 में हर्ष लिंबाचिया और भारती सिंग भी वाकिफ है कि भारती सिंग जो इन दिनों काफी जादा खुश हैं काफी जादा एकसाइटेड हैं कि वह मां बनने वाली हैं भारती सिंग जिन्होंने टीवी इंडॉस्ट्री से लेकर फिल्म इंडॉस्ट्री तक में अपनी खास पहचान पना रखी है इस मुकाम को हासि करने के लिए भारती सिंग ने कई उतार चड़ाक का स्तामना भी किया है भारती सिंग के संघर्ष की दिनों से हर कोई वाकिफ है किसे रहा से बच्पन में भारती सिंग ने काफी कुछ लेकिन भारती सिंग ने अपने संघर्ष के दिनों को याद करते हुए एक बार फिर से अपने दिल के दर्थ को बया किया है भारती सिंग ने एक चौकाने वाला खुलार सा किया है क्या कहती है भारती सिंग भारती सिंग ने ऐसे किस किस्ते को शेर किया है आए बताते हैं इस के जरिये देखिए यह रिपोर्ट टीव इंडुस्टी हो या फिर फिल्म इंडुस्टी एंटेटीनमेंट इंडुस्टी में हर वक्त चर्चा का विश्य बनी रहती हैं लाफ्टर कुईन भारती सिंग अपनी कॉमेडी के लिए काफी जादा मश्रूर हैं भारती सिंग के कॉ मुस्कान ला देती हैं भारती सिंग अपनी कॉमेडी के जरिये भारती सिंग भले ही किसी भी टीवी रेयलिटी शो में नजर नाएं लेकिन सोशल मीडिया पर काफी जादा एंटेप रहती हैं सोशल मीडिया पर फणी वीडियो शेयर करती हुई देखिस आती हैं फैंस को हस ताती हुई नजर आती हैं लेकिन दूसरी ही तरफ अपने यूट्यूब चैनल के जरिये भी फैन्स को एंटर्टीन करने में कोई भी कसर बाकी नहीं छोड़ती हैं आए दे मुंबई में जब भी भारति सिंग कहीं भी स्पॉर्ट की जाती हैं उस दौरान भी पैपराजी से हसी मजा करती हुई देखी जाती हैं टीवी शोज की शूटिंग के सैट अबी वहीं टीवी रेयलिटी शोज की शूटिंग के दोरान भी भारति सिंग सभी को हसाती हुई देखी जाती हैं हमेशा ही लोगों को हसाने वाली भारति सिंग कभी कभी अपनी आखों से आशु छलकाती हुई भी देखी जाती हैं हाल ही में भारती सिंग ने अपनी लाइफ को रपी हाल ही में भारती सिंग ने अपनी जिन्दगी से चुड़े एक दर्भरी राज को शियर किया है भारती सिंग जो इन दिनों प्रेगनेंट है तकरीबन पांच महीने की प्रेगनेंट है भारती सिंग इस साल एपरेल की महीने में अपनी बीबी को जन देने वाली है 3 दिसम्बर साल 2017 में भारती सिंग हर्ष लिमबाचिया के साथ शादी के पंधन में पदी थी हर्ष और भारती पूरी तरहा से तैयार हैं पैरेंस बनने के लिए भारती सिंग और हर्ष लिम्बाचिया अपने नन्य से बेबी का स्वागत करने के लिए काफी ज़्यादा एक्साइटेड है कुछ वक्त पहले ही सोशल मीडिया के जरिये भारती और हर्ष ने इस गुड न्यूज को शेर किया कि जल्द ही उनके घर एक नन्ना सा महमान आने वाला है जहां एक तरब भारती सिंग काफी ज़्यादा खुर्शाल और आलिशान जिंदी की पिता रही है लेकिन एक वक्त ऐसा था जब भारती सिंग ने अपनी लायथ में काफी कोच्छो सहा था भारती सिंग के स्ट्रगल से हर कोई वाकिफ है भारती सिंग ने बहुत ही कम उम्र में अपने पिता को खो दिया था वही भारती सिंग और उनकी भाई और उनकी बहन की परवरिश उनकी माने अपने ही दम पर अकेले ही की है भारती सिंग जब entertainment industry में कदम रखी उन दिनों को याद करते हुए उन्होंने अपनी दिल के दर्थ को पया किया है संघर्ष के दिनों को याद करते हुए अपनी दर्थ को छलकाती हुई नजराई है भारती सिंग ने बताया है कि वह शुरुआत में शो के दोरान अपनी मा को साथ ले जाया करती थी इसके पीछे की वज़ा ये थी कि शो के दोरान उनके साथ कई बार गलत व्यवार हुआ था दरसल भारतिस सिंग ने बताया कि शो के तोरान उन्हें काफी लोग गलत तरीके से चूटे थे भारतिस सिंग ने हाल ही में आक्टर और होस्ट मनीस पॉल को दिये गए इंटरव्यू में अपनी लाइफ के कुछ अनसुने किस्तों को शेयर किया है भारतिस सिंग इन किस्तों को शेयर करते हुए अपने दिल की दड़ को छलकाती हुई देखी गई है भारतिस सिंग ने बताया है कैसे अपने शुरू आती समय में शो के दोरान लोग उन्हें गलत तरीके से छूआ करते थे उन्होंने बताया है कि उस दोरान इस चीज की उन्हें समझ तक नहीं थी वे समझ ही नहीं पाती थी कि उनके साथ कुछ गलत व्यवार हुआ है इसलिए उन्होंने हर शो में अपनी मम्मी को ले जाना शुरू कर दिया लोक उस्वक्त भारती की मा को विश्वास में लेने के लिए उन्हें भरोसा दिलाया करते थे कि डरिये मत हम भारती सिंग का खयाल रखेंगे हलंकि भारतिस सिंग उस वक्त समझ नहीं पाती थी, उन्हें उस वक्त अच्छे और बुरे टच्च के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं थी, वह है समझ नहीं पाती थी कि कौन उन्हें किस इरादे से छोड़ा है इसके अलावा भार्तिस सिंग ने बताया कि जो बिचोलिया आपको पैसे देता था वो आपकी कमर को रगड़ता था भार्तिस सिंग के मुताबिक सामने आया है कि उन्हें ये पता था कि ये अच्छी फिलिंग नहीं होती भारती कहती हैं कि वहें पहले काफी ज़ादा बेवकूर थी उनमें समझ नहीं थी क्योंकि उन्हें किसी के इरादे समझ ही नहीं आते थे हलंकि अब वक्त बदल चुका है अब हैं काफी चीजों को समझने लगी हैं काफी कुछ समझती हैं और अपने लिए आवाज भी उठाना चानती हैं अब वो अपने लिए आवाज उठा सकती हैं उनके अंदर काफी हिम्मत आ चुकी हैं अब वो लोगों से पूछ सकें कि वो क बहां और क्या देख रहे हैं भारतिस सिंग अब खुद के लिए आवास उठा सकती हैं इस तरह से भारतिस सिंग ने अपने इट्रिव्यू में उस राज को खोला है कि कैसे उन्होंने लोकों का बरताव सहा है भारतिस सिंग जब मॉलेस्टेशन का शिकार हुन थी रिपीट जब भारतिस सिंग के साथ ऐसे बरताव हुए थे उन बरताव को वह समझ तक नहीं रिपीट जब भारतिस सिंग के साथ शोके शूटिंग के दौरान ऐसा व्यवार होता था लोग उन्हें गलत तरीके से छूने की कोशिश किया करते थे और इस वजह से भारतिस और उन दिनों को याद करती हुए भारती सेंग अपने दिन के रिपीट है, अपने दर्द को छलकाती हुए नसर आई हैं आप सभी ने देखा जाना लाफ्टर कुइन भारती सेंग के बारे में भारती सेंग जिन्होंने अपनी पर्सनल और प्रॉफेशनल लाइफ में काफी कोछो सहा है, काफी कोछो जेला है लेकिन आज भारती सिंग हर्ष लिंबाचिया के साथ काफी खुशाल और आलिशान जिंदी की पिता रही है वर्प्रंट के बारे में बात की जाए जहां एक तरब भारती सिंग फैमस कॉमेडी शो दकपिर शर्मा शो में नज़र आ रही थी लेकिन भारती सिंग अब आप सभी को नज़र आएंगी टैलेंट रियालिटी शो उनरबाज में अपने पती हर्ष लिंबाचिया के साथ इस शो को होस्ट करती हुई दिखाई देंगी वहीं भी ते कुछ दिनों पहले ही टीवी रियालिटी शो बिग पॉस सीजन 15 के वीकेंड के वार इस पेशल एपिसोड में भी नज़र आएं थी हमारे इस प्रोग्रेम में इतना ही तब तक के लिए आद देख रहें नेक्स्ट नाइन निउस